हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं उपलप्त करवाने के निर्देश भी दिये उन्होंने घायलों के परिजनों से भी बाचीत की अधिक्षक गायलों के स्वास में सुधार के संबन में भी उन्हें अपडेट देते रहने के निर्देश दिये डॉक्टर आसेरी ने संभाग्य आयूक को बताया कि ट्रक्व बस डगद और घटना में 22 घायल हुए हैं जिनका यहां इलाज चल रहा है तीन घायलों की स्तिती स्तिर है संभाग्य आयुक ने खेडापा के पास डगद और घटना में घायल की भी जानकारी ले आतरिक संभाग्य आयुक श्री आरुन कुमार पुरोहित भी साथ थे जागरुक टीवी की खास रपोर्ट